अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, Good Morning SafeCity के साथ मैं हूं ज़ुबैर शारिक। उम्मीद कर उम्मीद करते
और मैं हूं ताहिरा अली। ज़ुबैर, मेरा ख्याल है सुबह सुबह मेरा इंट्रोडक्शन का नाम भूल गए मैं, या तो नींद में है या फिर किसी चीज़ की बहुत जल्दी है।
नहीं, बात यह है कि मैं सोच रहा था कि मैं पहले कह दूं कि उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे, उसके बाद मैं कहूं कि आप अपना इंट्रोडक्शन करवाएं।
और फिर फिर मेरा इंट्रोडक्शन कराएं।
आपने मेरा उम्मीद का अलिफ मुंह में रह गया और आप बीच में आ गए ताहिरा अली।
आज ज़ुबैर चाह रहे हैं कि आज ना ज़ुबैर चाह रहे हैं कि आज की जो सुबह है वो खासी खुशगवार बना दें और कुछ तब्दीलियां कर दें, कुछ चेंजेस कर दें। लेकिन जी मुझे नहीं बताया उन्होंने कि इनको चेंज करने का इरादा है।
मैंने
सुबह अपनी
नहीं, मैंने ये मैंने ये सोचा कि आज की सुबह जो है वो बिल्कुल एनर्जेटिक होनी चाहिए। वो एकदम से मैं अपने नाज़रीन को कहूँ कि Good Morning Pakistan SafeCity से ताहिर अली और ज़ुबैर शारिक हाजिर हैं आप लोगों के लिए। हो सकता है कि बहुत सारे मामला ज़िंदगी के जिस तरह से आप देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, कभी मुश्किलात कभी परेशानी, ये सब ज़िंदगी का हिस्सा है। लेकिन आप लोग, मुझे पता है कि आप अपने काम कामों में निकल चुके होंगे, जिस तरह हम अपने काम करने के लिए पहुंच चुके हैं, स्टूडियो में बैठे हैं और आप लोगों के सामने हैं। क्यों ताहिरा, आज जब आप घर से निकल रही थी तो आपने कुछ वालदा के साथ डिस्कस की या वालदा ने आपको बताया आपकी कि आज घर में क्या पकेगा क्या नहीं पकेगा? अमूमन खवातीन सुबह सुबह डिसाइड कर रही होती ना कि दोपहर में क्या पकेगा।
नहीं, मेरा मेरा ख्याल है कि मैं थोड़ा ज़्यादा जल्दी निकल आती हूँ, तो उस उस वक्त में उस वक्त नहीं हम डिसाइड कर रहे होते, अदरवाइज तो ये ख़वातीन का पूरे दिन में ये सोच विचार रहता है कि आज क्या पकाया जाए।
अच्छा, हम्म,
तो इस पर भी एक दिन ना हम शो करेंगे, एक सेगमेंट रखेंगे जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि ख़वातीन के इस मसले को हम कैसे हल करेंगे, क्या क्या कैसे पता चले ख़वातीन को, ऐसे चुटकी बजाएं और पता चलता है कि आज ये बनाना है।
इस पे हम अच्छा, इसके साथ साथ ताहिरा, मेरा आपसे एक सवाल है। कभी आप रास्ते से जा रही हूँ और आपने देखा हो कि रास्ते में केले का छिलका पड़ा हुआ है, या देखा हो रास्ते रास्ते में हाँ केले का छिलका पड़ा हो, कहीं पत्थर पड़ा हो, और उसके साथ साथ एक आपने एक ट्रांसपेरेंट सी तार देखी होगी जो ऐसे पैर के अंदर उलझती है, जो कि रास्ते में अगर पड़ी हो वो इस तरह से फिर इंसान को घसीटती भी लेके जाती है और बहुत बुरा गिरता है इंसान।
बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि कुछ ना कुछ चीज़ें गिरी होती हैं जिससे किसी के फिसलने का खदशा हो सकता है। हाँ बिल्कुल। और समटाइम्स ये जो पतंग की डोर है, ऐसी मतलब बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कहीं ना कहीं आपके नुकसान का सबब बनती हैं। तो ज़ुबैर बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, ऐसी बहुत सी चीज़ें गिरी होती हैं जो हमें नज़र आती हैं।
तो इस पे एक बड़ी ही खूबसूरत बात मुझे याद आ गई कि रास्ते से कोई तकलीफ दे चीज़ हटा देना भी सदका है, जिससे आप अगर समझते हैं कि चीज़ इससे किसी इंसानी जान को नुकसान पहुंच सकता है, एक ज़र्रे जितना भी नुकसान पहुंच सकता है, बड़ा नुकसान तो बहुत दूर की बात है, तो उस चीज़ को हटा देना भी सदका है।
बिल्कुल डेफिनेटली।
तो इस अच्छी खबर बात के साथ हम चलेंगे अपने पहले सेगमेंट की तरफ जो है आज के अखबारात।
तो आज के अखबारात में जो पहली खबर आपसे शेयर करेंगे, आप सब जानते हैं कि हम आपको मौसम के अहवाल के हवाले से ज़रूर बताते हैं कि आज क्या सूरत हाल रहेगी, आने वाले दिनों में क्या सूरत हाल रहेगी। सो जी मानसून बारिशों की पेशगोई हुई हुई है लाहौर में, क्या मुल्क भर में जी बारिशें इस दफ़ा कहा जा रहा है कि मामूल के थोड़ी मामूल से ज़्यादा होंगी, जिस पे वो अब अर्बन फ्लडिंग का खदशा है और ये कहा जा रहा है कि इस दफ़ा सूरत हाल कुछ ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकती है।
हम्म
सो ये तो थोड़ी सी खदशे वाली बात है, परेशानी वाली बात है।
और जी महकमा मौसमियात ने बताया कि रवां हफ्ते मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में शिद्दत के साथ मानसून बारिशों का इम्कान है और ये तूफ़ानी बारिशें ज़ाहिर रोज़मर्रा के जो रूटीन के आपके मामलात हैं उनको भी डिस्टर्ब कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
तो गैर ज़रूरी सफ़र से अवॉइड करें। आजकल नॉर्दर्न साइड पे आप देख रहे हैं कि खासा ही लोगों का रश है, हमारे जो लोग हैं वो सब के सब निकल गए हैं नॉर्दर्न साइड में, जाएँ ज़रूर, लेकिन एक तो आप मौसम को चेक कर लें क्या सूरत हाल है, आने वाले दिनों की प्रेडिक्शन चेक कर लें और उस हवाले से अपना सफ़र करें, प्लानिंग के साथ सफ़र करें ताकि कोई भी नाखुशगवार वाक़या पेश ना आए।
और अपने प्लेटफॉर्म के ज़रिए हम अपने डेली बेसिस पे ये कहते रहते हैं अपने नाज़रीन हाज़रीन को, सुनने वालों को और देखने वालों को कि बारिशें होना गर्मी में अच्छी बात है, लेकिन दायरा वही वाली बात हो गई कि बारिश हो तो रहमत की हो, ज़हमत की ना हो।
रहमत ही हो। बिल्कुल जी, बिल्कुल
ये एक बड़ी ही खूबसूरत बात है कि बारिशें जब बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, फ्लड्स आते हैं, इंसानी जान का नुकसान हो जाता है, आ, मकानों का और मवेशियों का नुकसान हो जाता है, तो बहुत सारे मामलात होते हैं। लेकिन वही कहते हैं ना कि जो चीज़ एतदाल में रहे वही अच्छी लगती है, वही खूबसूरत लगती है। इसके साथ साथ हम अपनी अगली खबर में चलते हैं।
बिल्कुल
अगली खबर हमारी ये है कि जिस तरह से हमारे आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब अक्सर औकात देखा गया है, बल्कि बहुत दफ़ा देखा गया है कि अपने पुलिस जवानों का कितना ख्याल रखते हैं, कितना ताउन करते हैं, उनको उनके कारनामों पर एजाज़ भी देते हैं, अप्रिशिएट भी करते हैं। तो इसके साथ साथ मैं आपको ये बताता चलूँ कि सेंट्रल पुलिस ऑफिस में गाजी पुलिस जवानों के एजाज़ में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में पुलिस गाजी अफसरान और एहलकार के अहल खाना ने भी खसूसी तौर पर शिरकत की। आईजी पंजाब ने जराइम पेशा अफराद की बहादुरी से मुकाबला करने वाले PunjabPolice के जवानों को आईजी आईजीपी गाजी मेडल से नवाजा। आईजीपी गाजी मेडल एक बड़े एजाज़ की बात है अगर किसी पुलिस ऑफिसर को नवाजा जाए।
बिल्कुल।
उसके साथ साथ आईजी पंजाब का कहना था कि गाजी करार देने दिए जाने वाले जवान बेहतरीन सहूलत के हकदार हैं। अब तक दो हज़ार छह गाजियों को PunjabPolice की जानिब से गाजी मेडल से नवाजा जा चुका है।
इस तरह की अप्रिसिएशन जो है बहुत ज़रूरी होती है। ये आप में एक काम करने का मज़ीद जज्बा पैदा करता है, आपका दिल चाहता है कि आप अच्छे से अच्छे काम करें क्योंकि आपको अप्रिशिएट किया जा रहा है।
बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम्म
और ये आपकी आईजी साहब की तो बहुत ही ज़बरदस्त ये बिल्कुल।
आईजी साहब की तरफ से बड़ी दफ़ा ऐसा हो चुका है कि लेकिन इसके साथ साथ खाली अप्रिशिएट नहीं करते, जब कोई गलत काम होता है, हमारे महकमे के अफसरान कुछ गलत काम करते हैं या किसी पर जुल्म होता है और उसकी मुकम्मल तहकीक नहीं होती, उसकी इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर नहीं होती, तो उस पर कड़ा एहतसाब भी होता है और उसको एहतसाब के कटघरे में खड़ा भी किया जाता है।
अच्छा, यहाँ मैं आपसे एक हेल्पलाइन भी शेयर करती चलूँ कि अगर आपको पुलिस के खिलाफ किसी भी किस्म की कोई शिकायत है और आप उसको रिपोर्ट करवाना चाहते हैं, सो एक हेल्पलाइन है हमारी वन सेवन एट सेवन, यहाँ पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं। और अगर आपकी कंप्लेन जेन्युइन हुई तो उस, उस हवाले से फिर जी मुकम्मल तौर पर कार्रवाई भी की जाएगी। इसके बाद आगे हम एक बड़ी ज़बरदस्त सी खबर शेयर करेंगे। मुझे खबर शेयर करते हुए भी बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि ख़वातीन के हवाले से जब भी खबर होती है, ख़वातीन जो हमारी बाहिम्मत ख़वातीन हैं, हर शोबा ज़िंदगी में कहीं ना कहीं बहुत अहम काम करते हुए आपको नज़र आ रही होती हैं। कोई भी शोबे की, मतलब कोई भी शोबा हो, वहाँ पे आपको हमारी ख़वातीन नज़र आएंगी। सो ये भी एक बड़ी अच्छी और ज़बरदस्त न्यूज़ इस लिहाज से है कि जी ये खातून हैं ज़ुबैर कराची से इनका ताल्लुक है और वहाँ पे एक इलाका है, एक जजीरा है शहर कायद का, जिसका नाम है बाबाई आइलैंड और ये शहर से खासा डिस्टेंस पे है और यहाँ पे कोई ख़ास सहूलियात भी अनफॉर्चुनेटली नहीं है।
हम्म।
सो ये हमारी एक बाहिम्मत खातून है जो वहाँ पे वीकली जाती हैं एंबुलेंस कश्ती पे, कश्ती के को ट्रैवल करती हैं।
नहीं मयस्सर। एंबुलेंस कश्ती है मतलब थ्रू कश्ती बोट जाती हैं।
हाँ और थ्रू कश्ती उस जजीरे पे जाती हैं और ये जी मिड वाइफ हैं ये खातून और वहाँ जाके ये प्रॉपर उन ख़वातीन को जो भी, जैसे एक हामला खातून की उन्होंने हेल्प की और उनको मदद फराहम की, वहाँ के लोगों को, उन लोगों का ये कहना था कि हमारे लिए ये एक बंदी वो ऐसी खातून है जो कि हर वीक आती हैं और उसके बाद हमारे लिए वो सब चीज़ें लेके आती हैं, सहूलतें लेके आती हैं मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, जो कि अगर ये ना आए तो शायद हम, हमारी क्या हालात हों।
ठीक। हम्म।
सो उनकी हिम्मत को हम दाद देते हैं, इनको हम सल्यूट भी पेश करते हैं कि इनकी इनकी हिम्मत की वजह से वो खातून जिसकी हालत काफ़ी ख़राब थी और इन्होंने उसको रेस्क्यू किया और उसकी मदद उसको फराहम की।
देखिए, इसमें कितनी खूबसूरत इसमें मैसेज है, इसके अंदर कितना खूबसूरत लेसन है कि अगर आप हिम्मत से काम लें और अपने साहब को मजबूती से थामे रखें तो हर मुश्किल आप आसान बना लेते हैं। हर किसी भी किस्म की कोई भी जितना मर्जी बड़ा हर्डल हो आप उसको पार कर जाते हैं, लेकिन हिम्मत हौसला बहुत ज़रूरी है।
और इसमें जो मदद का जज्बा है ना वो कम ही लोगों में पाया जाता है और ऐसे अजीम लोग होते हैं।
वही, बिल्कुल। मदद का जज, मदद का जज्बा भी हिम्मत करके ही आता है।
बिल्कुल डेफिनेटली,
वरना हर कोई अगर हिम्मत ना करे तो आपका मदद का जज्बा भी डेवलप ना हो, वो फिर छोटे पैमाने में मदद रह जाए तो बड़े पैमाने में मदद कर रही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसे है।
इसके साथ साथ हम अगली खबर शामिल करेंगे। ये खेलों के हवाले से खबर है और खुशी की खबर है कि पंजाब गेम्स का इनकाद जल्द मुमकिन। खेलों में दस लाख से ज़ायद खिलाड़ियों की शिरकत मुतवक्के। अगले ओलंपिक्स गेम्स के लिए खिलाड़ी तैयार करना होंगे और vice chairman sports board Punjab pink games से ख़वातीन खिलाड़ियों की हौसला अफजाई। तो ये इस तरह के इनिशिएटिव जो लिए जाते हैं खेलों के हवाले से, जिसमें ख़ास तौर पे ख़वातीन को प्रमोट किया जाता है। देखिए खातून आजकल हर एक शोबे में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा रही है।
और ये पिंक गेम्स तो ये जो वज़ीर पंजाब की इनिशिएटिव है जिसमें ख़वातीन को स्पेशली एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया गया है जिस पे जाके वो ख़वातीन अपनी खेल खेल सकें और जो जो भी उनके अंदर क्वालिटीज़ हैं उनको शो कर सकें।
पंजाब का इनिशिएटिव है, बिल्कुल। और और उसके साथ साथ दायरा वज़ीर आला पंजाब हमारी मरियम नवाज शरीफ साहिबा दिन ब दिन नए से नए इनिशिएटिव ले रही हैं, फलाह बहबूद के, वेलफेयर के, उसके साथ साथ आपके जितने समाजी इनिशिएटिव ले रही हैं, उसके साथ साथ ये जो हम आ, कल परसों आप हमने कल अपने morning show में एक वीडियो चलाई थी कि बारिश की वजह से जो पानी वगैरह पानी वगैरह खड़ा हो गया था तो हमारी सी एम साहिबा निकल गई थी सड़कों पर और वो आधे आधे घंटे की रिपोर्ट तलब कर रही थी कि हम बिल्कुल आप हमें बताएं कि आवाम को कोई परेशानी, आवाम को कोई मसला नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल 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 कल ही हमने शेयर की थी।
तो इस तरह के इनिशिएटिव वो ले रही हैं और गेम्स में भी आ, वो ख़वातीन को आगे आगे रखे हुए हैं, तो ये बड़ी अच्छी बात है। तो, तो
और जी अब चलेंगे सेगमेंट की इख्तिताम में अपनी आखिरी खबर की जानिब, जो कि है जी जिन लोगों को फ़नून लतीफ़ा से बहुत दिल लगाव है फ़नून लतीफ़ा से, जो कि मुझे भी कहीं ना कहीं लगाव है, इसलिए मुझे अच्छा लगा।
फ़नून लतीफ़ा। आपकी गुफ्तगू से भी दिखता है कि आपको फ़नून लतीफ़ा से लगा हुआ है।
हाँ, और अलहमरा में इस हवाले से बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ आप सबके लिए अवेलेबल होती हैं। और आजकल जी समर कैंप का इनेकाद किया गया है, समर कैंप जारी है और इसमें आपको ख़ताती, पेंटिंग, रक्स, मुजस्समा साजी और इस, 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 इसी तरह की बहुत सी और भी दीगर क्लासेस दी जा रही हैं। इनका आगाज़ हो चुका हुआ है।
हाँ, इसमें से आप इसमें से आपको किस चीज़ का शौक है? खताती का, पेंटिंग का?
ये मैं आपको ऑफ एयर बताऊंगी ना, ऑन एयर नहीं बताऊंगी, ऑफ एयर बताऊंगी।
अच्छा ऑफ बताएंगे, ऑनलाइन बता सकते। अच्छा ठीक।
सो जिन लोगों को टैलेंट है और उसको मजीद निखारना चाहते हैं, आप आप सबके लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म है, आप जाएं, अप्लाई करें और अपनी जो वेकेशंस हैं उनको अच्छे तरीके से स्पेंड करें। और ये बात कि जी आ, मौसम खासा गर्म है और हब्स भी बहुत ज़्यादा है, गैर ज़रूरी सफ़र से आपने अवॉइड करना है।
हम्म
इसी बात पर लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, आपने रहना है हमारे साथ। Welcome back नाजरीन, एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं जी Good Morning SafeCity. और जुबैर, इस सेगमेंट में ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको आज आज हम डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे स्पेशली जो आपके बच्चे हैं, जो मासूम फूल हैं, उनकी हिफाजत को हम किस तरह से मेक श्योर करें, किस तरह से हम अपने बच्चों को गाइड कर सकते हैं, उनको बता सकते हैं जो सूरत हाल आसपास हमारे चल रही है, हमारे बच्चे भी महफूज नहीं हैं। सो बच्चों को आइडिया होना चाहिए कि कौन उनका अपना है, किस तरह से उनको अकेले भी कोई बच्चा जा रहा है तो ही और she knows के किस तरह से उसको पता हो कि कौन स्ट्रेंजर्स हैं, कौन से बुरे लोग हैं, कौन से अच्छे लोग हैं। सो ये Education जो है ना, ये घर पे बच्चों को देना बहुत ज़रूरी है, स्पेशली पेरेंट्स के हवाले से।
हम्म
इस पर भी बात करेंगे। प्रोग्राम में आज हमने मदऊ किया है, हमारे साथ मौजूद हैं Rashida Qureshi मिस हैं जी, social activist, उनको प्रोग्राम में welcome कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम।
Thank you. वालेकुम अस्सलाम।
मैं first of all a very warm welcome in our show.
Thank you,
आपने अपनी मसरूफ़ ज़िंदगी में से थोड़ा वक्त निकाला, उसके लिए बहुत शुक्रगुजार हैं हम।
thank you so much, it's pleasure for me.
अच्छा <laughs> अच्छा मैं मेरा पहला सवाल ये है कि बेसिक क्वेश्चन है कि बच्चों की हिफाजत कैसे मुमकिन है?
Thank you. देखिए, बच्चों की हिफाजत के लिए कोई एक यार्ड नहीं है कि आप कहेंगे कि हाँ ये काम कर दो तो बच्चे महफूज हैं।
महफूज होना, बिल्कुल।
सो मल्टीपल टीयर्स हैं जिसको आपको फॉलो करना पड़ेगा, जिसमें पेरेंट्स का किरदार भी आएगा, बच्चों का अपना किरदार भी आएगा, कम्युनिटी का किरदार भी आएगा, उसातिज़ा भी आएंगे, और उसके बाद जो है वो हुकूमती सतह पे जो है वो कुछ इनिशिएटिव्स, कुछ प्रोग्राम्स जो हैं वो उनको सपोर्ट कर रहे होंगे, तो तब जाके आप बच्चों को जो है वो महफूज बना सकते हैं। सबसे पहले चूंकि वो कहते हैं ना कि तरबियत जो है वो घर से शुरू होती है, तो बेसिकली जो वाक़यात इस तरह के होते हैं, क्योंकि हमने हम शायद कहीं ना कहीं अपने बच्चों को ये सिखाना, ये बताना, ये तरबियत करना उनकी भूल गए हैं, या हमने हम इतने मसरूफ़ हो गए हैं अपनी ज़िंदगी में और अपने और इवन वो अपने बच्चों के लिए ही है ना, अपने उनके लिए जो है वो बेहतर ज़िंदगी उनको देने के लिए जो है वो इतने मसरूफ़ हो गए हैं कि हम उन्हीं को क्या सिखाना था, हमने उनको क्या बताना था, हम वही भूल गए। सो बच्चों को ख़ुद उन्होंने कैसे अपनी Protection करनी है, अगर वो खुदा न खास्ता किसी भी ऐसी सिचुएशन में जो है वो जाते हैं जिसमें जो है वो उनको कोई ख़तरा हो सकता है, तो उनको सिखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एज अप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशन जो बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसमें फोकस मैं ज़्यादा करूँगी एज अप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशन कि बच्चे की जितनी उम्र है उस उम्र के लिहाज से उसको जो है वो इंफॉर्मेशन जो है वो दी जाए ताकि वो ख़ुद की हिफाजत कर सके। पेरेंट्स का बिहेवियर बच्चे के साथ जो है वो बड़ा ज़रूरी है कि आप जो है वो एक डर का आपका रिश्ता है या फिर आपका एक फ्रेंडली है, एक एहतराम का, एक दोस्ताना आपका जो है वो पेरेंट्स के साथ ताल्लुक़ है, ताकि बच्चे के साथ अगर कोई इस तरह का क्या नागहानी वाक़या कोई जो है वो होता है तो वो शेयर कर सके।
वो जो एक फ्रेंडली आपका आपस में होना चाहिए, रवैया होना चाहिए, बिल्कुल
उसके बाद फिर बच्चा जो है वो निकल के कम्युनिटी में जाता है, स्कूल जाता है, तो उसातिज़ा की तरबियत, उनकी ट्रेनिंग भी इस तर्ज पे होनी चाहिए कि वो बच्चे को बता सकें कि सही क्या है, गुड क्या है, बैड क्या है, कौन आपको जो है वो हाथ लगा सकता है, कौन किससे आप बात कर सकते हैं, क्या मेजर्स हैं जो आपको लेने हैं अगर कोई आपको जो है वो परेशान करे या तंग करे। और फिर उसके बाद ऑफ कोर्स Awareness कम्युनिटी सतह पे, Awareness हुकूमती सतह पे, गवर्नमेंट जो है वो कुछ इस तरह के इनिशिएटिव ले, क्योंकि अब देखिए जो सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस हो गई, पेरेंट्स हो गए, उसातिज़ा हो गए, वो एक लिमिटेड सतह पे जो है वो अवेयर कर सकते हैं ना, अपनी अपनी कम्युनिटी के अंदर कर सकते हैं।
बिल्कुल
लेकिन जब हुकूमती सतह पे जो है ये चीज़ें जो है वो चल रही होंगी तो फिर एक वाइडर Awareness जो है वो मैस Awareness कैंपेन की बहुत ज़्यादा जो है वो ज़रूरत है, और इस तरह की पॉलिसीज़ की, इस तरह की इनिशिएटिव्स की ज़रूरत है कि बच्चों को जो है वो महफूज बनाया जा सके।
सही। अच्छा मिस, मुझे ये बताइएगा कि अक्सर हम ये देखते हैं कि आ, हमारे यहाँ ख़वातीन जैसे किसी पार्क गई हैं या किसी मार्केट गई हैं, सो आ, अपनी मसरूफ़ हैं अपनी कुछ ज्वेलरी लेने में, मैचिंग दुपट्टा लेने में, तो हम बच्चों की इतनी केयर नहीं कर रहे होते, बच्चा कहीं आसपास इधर उधर हो जाता है, या फिर ये बहुत दफ़ा देखा जाता है कि हम अपने नेबर्स के यहाँ अपने बच्चे को ड्रॉप कर देते हैं। सुबह ही मेरी एक डिस्कशन हुई थी तो उसमें बताया गया कि एक छोटे से बच्चे को नेबर में दे दिया गया और ख़ुद खातून कहीं चली गई। सो ये इस हवाले से आप क्या कॉमेंट करना चाहेंगी, नाज़रीन को क्या गाइड करना चाहेंगी कि ये अमल कैसा है, कि गलत फेल है, ऐसा नहीं करना चाहिए आपको?
देखिए, बच्चे का ख्याल रखना जब वो अपना ख्याल खुद नहीं रख सकता, उस उम्र तक नहीं पहुंचा है जब वो अपना ख्याल रख सके, वो अल्टीमेटली पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी है और वो आप किसी और के जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी पे नहीं डाल सकते हैं।
डेफिनेटली
सो आपको खुद ही उसकी हिफाजत जो है वो करनी है। बच्चा जो है, ज़रूरी नहीं है कि बच्चा अगर मार्केट में गया है तो वहीं पे कहीं अगर इधर उधर हो गया तो वो गैर महफूज है। बच्चा वहाँ पे भी महफूज हो सकता है अगर किसी अच्छे इंसान के हाथ में जो है वो लग गया। बच्चा अगर गैर महफूज है तो वो घर में भी गैर महफूज हो सकता है, वो मार्केट में भी गैर महफूज हो सकता है, वो नेबर के घर जिस जिस तरह से आपने बोला उनके घर भी गैर महफूज हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि आपने बच्चे को बताया नहीं है कि कौन सी चीज़ आपके लिए गैर महफूज है, कौन सी चीज़ आपके लिए गलत है।
सही।
सो, इस तरह से अगर कोई आपके साथ बिहेव करेगा तो आपने जो है वो बताना है और वो सही नहीं है, उसके लिए आपने आवाज़ उठानी है, रेजिस्ट करना है। सो पेरेंट्स जो हैं वो ही जिम्मेदार हैं कि उन्होंने बच्चा जब तक खुद अपनी हिफाजत नहीं कर सकता वो अपनी उसकी हिफाजत जो है वो करें, उसको गाइड करें।
ठीक है, उसको गाइड करें, उसके अकॉर्डिंगली
ऑफ
मैम,
प्रॉपर।
कोर्स
सबसे इम्पॉर्टेंट सवाल जिसका आपने ज़िक्र अपने इंट्रोडक्शन में भी दिया, इसको मैं थोड़ा चाहूँगा आप इन डिटेल बताएं।
कि बच्चे को Good Touch और BadTouch बताना कितना ज़रूरी है।
और किस तरह से पेरेंट्स उनको समझाएं कि बच्चा बता सके कि मेरे साथ ये हुआ है?
बिल्कुल, देखिए इसको हम जो है ना वो मुख्तलिफ एजेस में डिवाइड करते हैं, ठीक है। बच्चे की जो पहली पाँच साल तक का, तीन से पाँच साल कह लें, वो जो एज होती है बच्चे की वो बहुत मासूम, उसको एज सच कोई चीज़ उस तरह से बहुत बड़ी बड़ी बातें नहीं कर सकते। इसीलिए मैंने स्टार्ट में ही कहा कि एज अप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशन। सो शुरू में आप सिर्फ बच्चे को जो है, अच्छा इससे पहले आपने कहा Good Touch BadTouch, तो मैं आपको बताती चलूँ कि there are three types of touch.
Three type of touch,
Three types of touch. एक को हम कहते हैं Good Touch, अच्छा हाथ लगाना, BadTouch बुरा हाथ लगाना, and the third type is secret touch, छुप के
ठीक है,
secret touch.
हाथ लगाना। अगर कोई बच्चे को प्यार करता है, हग करता है, जिससे बच्चे को जो है वो एक Protection की फील आती है, बच्चे को एक प्यार की फील आती है, आ, उसको जो है वो अनकंफर्टेबल जो है वो नहीं होता। तो जैसे पेरेंट्स हग करते हैं बच्चे को, या दादा दादी नाना नानी जो है वो सर पे प्यार देते हैं या माथे पे प्यार करते हैं, बकअप कर लेते हैं, टीचर्स जो है वो शाबाश देते हैं, सो उसको हम Good Touch कहते हैं, जिससे बच्चा जो है वो अच्छा महसूस करता है।
जैसे बकअप कर लेते हैं कुछ इस तरह से, बिल्कुल ठीक है।
Second one is bad touch. Bad touch is something के जब आप कोई बच्चे को मारता है, ठीक है, थप्पड़ मार दिया, धक्का दे दिया, बाल खींच लिए, जिससे बच्चे को तकलीफ हुई है, जिससे उसको चोट लगी है, उसको जख्म आया या कुछ भी इस तरह से उसको तकलीफ हुई है, उसको अच्छा नहीं लगा, उसको बुरा लगा।
यानी बच्चे को तकलीफ हुई, सही,
So the third one is secret touch. और सीक्रेट टच वो है जिसकी हम बात कर रहे हैं, जो कि जब आप बच्चे को बता रहे होंगे तो अगर आप बच्चे को ये तीन टाइप की टच बताएंगे तो वो बहुत आराम से जो है वो डिफ्रेंशिएट कर सकता है कि ये कौन से वाला टच है, क्योंकि BadTouch में और सीक्रेट टच में ना वही डिफरेंस है।
कि कौन सा वाला है, ठीक है,
अगर मिसाल के तौर पर एग्जांपल एक जो है वो आपको दूंगी कि एक बच्चा आपके पास आया है और उसने कहा है कि मुझे फलां ने जो है वो BadTouch किया है, तो you need to ask her और हिम कि कैसे, ठीक है, आपको क्या किया है उन्होंने, कैसे किया है उन्होंने।
कैसे किया है, हम्म,
तो फिर वो बच्चा शायद आगे से अगर उसको जो है वो सीक्रेटली टच किया गया है या अनअप्रोप्रिएट जो है वो इनअप्रोप्रिएट टच किया गया है तो वो शायद आपको बता नहीं सकेगा, तो वो फिर आपको पूछना पड़ेगा। तो अगर आपने उसको ये बताया हुआ है कि अगर कोई आपको छुप के हाथ लगाए और आपके ये बॉडी पार्ट्स हैं जो कि आपके अपने हैं, जिनको कोई नहीं देख सकता, इतना बताना बच्चे के लिए काफ़ी है कि ये सीक्रेट है, ये अगर कोई आपको छुप के हाथ लगाएगा और ये कहेगा कि ये बात किसी को नहीं बतानी, तो वो बात आपने हर हाल में जो है वो बतानी है।
सही। सही,
हम्म
तो छोटे बच्चों को तो ये बताना बहुत काफ़ी है कि जो बात जो सीख जो कहेगा कि मेरा और ये आपका सीक्रेट है, आपने किसी को नहीं बताना, तो आपने वो बात लाजमी लाजमी जो है वो बतानी है।
डेफिनेटली आके अपने पेरेंट्स को बतानी है। अच्छा, इसमें सीसीटीवी कैमरास क्या रोल प्ले कर सकते हैं? टेक्नोलॉजी का दौर है और घरों के बाहर या दाखिली खारजी रास्तों पे क्या समझती हैं आप कि ये कितने ज़रूरी हैं लगाना इनको, गवर्नमेंट पॉइंट ऑफ व्यू पे भी और इसके अलावा भी लोग अपने स्ट्रीट्स में भी अक्सर लगा लेते हैं, ये कितना अहम रोल प्ले कर सकते हैं बच्चों की Protection में?
देखिए इसका अहम रोल तो आप वापस चले जाएं ज़ैनब मर्डर केस पे, कसूर में जो बहुत एक बड़ा इंसिडेंट जो है हाइप क्रिएट की, हाइप क्रिएट हुई, तो वो बंदा जो पकड़ा गया वो उसी सीसीटीवी कैमरा की वजह से पकड़ा गया,
हुआ और उसके बाद काफ़ी क्रिएट हुई, डेफिनेटली बिल्कुल।
हम्म।
क्योंकि उसको साथ जो है वो ज़ैनब को जाते हुए जो है वो देखा गया था।
देखा गया था।
तो ये बहुत अहम रोल प्ले कर सकते हैं आ, उस इंसान को, उस दरिंदे को पकड़ने के लिए कि, और या फिर अल्लाह ना करे कि बच्चा जो है वो कभी किसी बुरे के हाथ में, इवन अगर बच्चा जो है वो गुम हो गया है या बच्चा नहीं मिल रहा है तो अब भी आप उन कैमराज के ज़रिए देख सकते हैं कि वो किधर को निकला था, कहाँ से आ रहा था, किसके साथ जा रहा था।
सही।
सो सीसीटीवी कैमराज की जो इम्पोर्टेंस है उससे तो बिल्कुल भी कोई इनकार डिनाई नहीं कर सकते, इनकार
डिनाई नहीं कर सकते। सही।
अच्छा मैम, मुझे <clears throat> इस सवाल का जवाब दें कि बच्चों को मोबाइल फ़ोन नंबर्स अपने या अपने पेरेंट्स के, अपने भाई के या अपने किसी करीबी रिश्तेदार के और उसके साथ साथ घर का पता, ये याद करवाना कितना इंपॉर्टेंट है?
नहीं कर सकते।
आप इसको समझती हैं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है?
सर बहुत इम्पॉर्टेंट है। और ये वही है जब बच्चा जो है वो बात करना, बातें करना शुरू हो गया है तो तब उसको अपना नाम, अपने फादर का नाम, अपने फादर का फ़ोन नंबर, वो कहाँ पे रहता है। बच्चों को अगर कोई बच्चा, आपने भी शायद नोटिस किया हो कि अगर समटाइम्स अगर कोई बच्चा गुमा हुआ मिलता है तो उससे पूछ पूछ के जो है वो आप थक जाते हैं, लेकिन उसको पता ही नहीं होता कि मेरे फादर का नाम क्या है या मैं कहाँ रहता हूँ, मैं घर में।
हम्म।
अगर आप पूछेंगे तो कहेंगे अच्छा आपके फादर का नाम क्या है, तो वो कहेगा बाबा, है, मम्मा का नाम क्या है तो कहेगा मम्मा,
बाबा, एग्जैक्टली।
मामा।
तो नंबर तो पता ही, और घर में रहता हूँ मैं, तो वो इस तरह से।
और घर में रहता हूँ, घर में रहता हूँ, बिल्कुल ऐसे
तो नाम, नाम या ये ये सिक्योरिटी का सबसे बेसिक चीज़ है कि आप अपने बच्चे को जो है वो जो ख़ास तौर पे जो तीन से पाँच साल वाली एज ग्रुप है जिसमें बच्चा बातें करना शुरू हो जाता है, तो उस एज ग्रुप में आप लाजमी उसको अपने घर की कोई निशानी कि हमारा घर जो है वो ये शॉप है
काफ़ी कॉल्स ऐसी आती हैं मैडम।
यहाँ पे है,
हमारे घर के पास, मतलब इस तरह की कोई एक आप रख सकते हैं उसके साथ। वालदैन का फ़ोन नंबर जो है वो आप उसको लाजमी तौर पे जो है वो याद कराएं, इंटरेक्टिव तरीके से ना, वो जिससे बच्चा जो है वो गेमिंग के ज़रिए बच्चा जो है वो सीख भी ले और बच्चा जो है वो महफूज भी हो, अगर खुदा ना खास्ता अगर कहीं उसको ज़रूरत पड़े तो वो किसी से शेयर भी कर सके।
किसी शौकिया तरीके से, किसी ऐसे ऐसे तरीके से जो बच्चा एंटरटेन, हाँ एग्जैक्टली। ये मेरे साथ भी एक इंसिडेंट हुआ था कि हम अभी आप जैसे बात करिए तो मैं शेयर करती चलूँ कि when I was like इसी थ्री टू फोर या four to five years old, मुझे अभी तक याद है, और मैं इसी तरह मदर के साथ मार्केट थी और ईद के दिनों में आपको पता है कि बहुत ज़्यादा रश होता है, सो मेरा हाथ छूट गया अपनी वालदा से और मुझे अपना नंबर नहीं याद था। मुझे इसी तरह जैसे आप बता रही हैं, मुझे नाम अपने वालिद का याद था या अपनी वालदा का याद था। अच्छा टाइम था, अच्छे लोग थे, किसी अच्छे शॉप वाले ने मुझे बिठा लिया। I was like, मैं बच्ची थी, रो रही थी और मेरी मदर ने मुझे ढूंढ लिया। और वो दिन क्या आज का दिन आया, my father इतने कॉन्शियस हो गए कि उन्होंने हर हर चीज़ हमें फिंगर टिप्स पे याद करवा दी कि कभी खुदा ना खास्ता वही बात कि अगर आपके साथ हो जाए तो बच्चे को अपने घर का एड्रेस और अपना नंबर या वालिद का वो सब चीज़ें याद होनी चाहिए, कितना इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
क्योंकि लकीली अगर आप किसी अच्छे बंदे के हाथ लग जाएं तो वो तो नसीब वाली बात है ना।
हाँ, it's luckily.
और जो इस वक्त दौर चल रहा है उसमें तो मेरा ख्याल है कि शायद आटे में नमक के बराबर है, कहीं कोई अच्छा इंसान मिल जाए।
<laughs> देखिए हम ये आ, बिल्कुल देखिए हम ये समझते हैं कि शायद हमारे बच्चों को ख़तरा है, हमने बचपन से ही ना बच्चों को, हमने हमें भी हमारे अम्मा अब्बा ने यही सिखाया था और हम भी शायद यही सिखा रहे हैं कि किसी से कोई चीज़ लेके नहीं खानी, अजनबी के साथ नहीं जाना, अजनबी से बात नहीं करनी, अगर वो आपको अपने साथ बैठाए तो नहीं जाना।
भाई अजनबियों से आपको इतना ख़तरा नहीं है जितना अपनों से ख़तरा है।
अपनों से खतरा बिल्कुल।
आप जो है वो ख़ास तौर पे जिनसी तशद्दुद के वाक़यात के अगर केसेस उठा के देखें और इनकी डेप्थ में जाएं तो आपको पता ये चलेगा कि मोर देन सेवेंटी परसेंट जो हैं वो जानने वाले हैं और उसमें अपने बहुत इंटरनल फैमिलीज़ के लोग, उसमें एक्सटर्नल फैमिली के लोग, उसमें कम्युनिटी के लोग, उसमें टीचर्स आ जाते हैं, उसमें ऐसे लोग क्यों हैं? क्योंकि बच्चा उनके साथ कंफर्टेबल है।
कंफर्टेबल जाने
कंफर्टेबल।
बच्चे को अगर वो कहेंगे कि आप बेटा आओ चलो हम वहाँ चलते हैं, तो वो रेजिस्ट नहीं करेगा ना, वो आराम से जो है वो चला जाएगा, जानता है ये मेरे घर में आते हैं, मेरे बाबा के दोस्त हैं या मेरे भाई के दोस्त हैं या व्हाट एवर।
जानता है, कंफर्टेबल है, ठीक है,
सो बच्चा आराम से जो है वो खुशी खुशी उनके साथ जो है वो चला जाएगा। तो ज़्यादा ख़तरा जो है वो उन लोगों से है जो जानने वाले हैं।
सही।
अजनबी तो बाकायदा प्लान करेगा किडनैप करने का, बच्चे को कहीं ले जाने का ज़बरदस्ती, और उसको ये भी डर होगा कि अगर बच्चे ने रोना शुरू कर दिया तो किसी को पता चल जाएगा।
किस तरह से बच्चे को बहलाए फुसलाए पता चल जाएगा,
सो इसलिए बच्चे को जो है एम्पावर करना वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि अगर कोई शख्स जो है वो भले वो जानने वाला है, बच्चे को ये तमीज़ नहीं हो सकती है कि ये तो हमारे अपने अंकल या आंटी हैं तो ये तो मुझे बिल्कुल, मैं इनके साथ तो कहीं भी जा सकता हूँ, मैं इनके साथ कहीं भी जा सकता हूँ, इनसे कुछ भी गिफ्ट ले सकता हूँ या कहीं भी बैठ के बातें कर सकता हूँ।
या इनकी इस वक्त नीयत ख़राब है। हम्म,
सो बच्चे को ये पता नहीं है, ये बच्चे को आपने बताना है, बड़ों ने बताना है कि आप जो है आ, किस तरह से
सही।
अच्छा मैम, एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल, इसके बाद आप पैगाम दे सकती हैं इस कैमरे में इस शो के हवाले से, क्योंकि बड़ा इंपॉर्टेंट हमारा सेगमेंट है बच्चों के हवाले से कि बच्चों को इमरजेंसी नंबर, इमरजेंसी नंबर्स जो होते हैं वो याद करवाना कितना ज़रूरी है और ये कितना इम्पोर्टेंट है वालिदैन के लिए कि emergency numbers in that case mobile नहीं है या बच्चे को अपना नंबर याद नहीं है, ठीक है, वो किसी से अगर हेल्प कर लेता भी है कि मुझे मोबाइल दे दें, मैं वन फाइव डायल कर लूँ या और कोई इमरजेंसी उसको सिचुएशन है, मेडिकल की सिचुएशन है, double one double two dial कर लूँ, तो ये बताना कितना ज़रूरी है।
अपने आप को रख सकते हैं। हम्म। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो आप अपने बच्चे को सिखा सकते हैं, जिनमें सबसे पहली बात यह है कि आप बच्चे को बताएं, एक तो आपने बता दिया ना कि आपने किसी के साथ नहीं जाना, चाहे वो कोई भी हो, आपने पहले अपने घर में इन्फॉर्म करना है कि मैं फ़लाँ के साथ फ़लाँ जगह पे जो है वो जा रहा हूँ, मैं जा सकता हूँ या नहीं जा सकता हूँ, आपने इजाज़त लेनी है। फिर आपने जो है वो अगर कोई खुदा न खास्ता आपको ज़बरदस्ती आपके साथ करने की कोशिश कर रहा है तो बच्चों को ये चीज़ सिखानी है कि उन्होंने चीखना कैसे है। आप कभी एक्सपीरियंस कीजिएगा, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बच्चों के साथ सेशन कराती हूँ तो बच्चे बहुत खुश होते हैं चीखे मार के,
हम्म,
हम्म,
तो वो उनको जब हम कहते हैं ना कि अपन जितनी ज़ोर से आप चीख सकते हैं ना चीखे, तो वो बहुत ज़ोर से चीखते हैं, तो
ठीक है,
वो खेल लगता है उनको।
फिर खेल लगता है। तो आप हम खेल में उनको सिखाते हैं कि आपने जो है ना इतनी ज़ोर से चीखना है अगर कोई आपको पकड़ेगा, या बच्चों को जो है वो काटने का बड़ा शौक होता है छोटे बच्चों को ख़ास तौर पे, तो आपने ज़ोर से जो है वो चक्की काटनी है, दंदी काटनी है आपने बहुत ज़ोर से अगर किसी ने आपको पकड़ लिया, या अगर आपके पास कहीं मिट्टी है तो मिट्टी पकड़ के आपने जो है वो डाल देनी है।
हम्म,
सो इस तरह की टेक्निक्स जो है वो तो आप बच्चों को सिखाएं।
सही।
उसके साथ साथ जो आपके इमरजेंसी नंबर्स हैं, जो पुलिस का नंबर है या SafeCity का नंबर है या चाइल्ड प्रोटेक्शन वेलफेयर ब्यूरो का नंबर है, सो जितने ऐसे नंबर हैं, मोस्ट वन फाइव बहुत ईजी है।
मोस्ट इंपॉर्टेंटली वन फाइव आप बच्चों को बताएं।
वन फाइव तो आ, मतलब हर बच्चे को याद हो सकता है ना, उसमें तो कोई मुश्किल ही नहीं है।
सही।
तो वो नंबर उसको पता होना चाहिए आ, कि वो किसी से अगर हेल्प लेता है, और ये बच्चे को पता होना चाहिए कि उसको जो है अगर कहीं पे कोई आ, लोग नहीं है और अकेले में कोई ले गया तो उसको कोशिश ये करनी है कि वो वहाँ से भाग के जो है ना किसी ऐसी जगह पे जाए जहाँ पे रश है, ज़्यादा सारे
अच्छा, पब्लिक गैदरिंग है,
सही।
पब्लिक गैदरिंग है, ज़्यादा सारे लोग हैं।
मैम कोई लास्ट मेरा
अच्छा, एक सॉरी टू कट यू, एक इम्पॉर्टेंट चीज़ मेरे जहन में आई तो मैंने कहा आज आप आई हुई तो मैं आपसे पूछूं कि हिफाजत के साथ साथ बच्चों की आज़ादी आप क्या समझती हैं कितनी ज़रूरी है? क्योंकि यहाँ पे बच्चे अक्सर हमसे शिकायत करते हैं कि आप हर चीज़ की रिस्ट्रिक्शंस लगाई जा रही हैं, घर में रहना है तो मामा कह रही हैं फ़ोन भी यूज़ नहीं करना, बाहर नहीं जाना, तो बच्चे की आज़ादी भी कहीं ना कहीं स्पॉइल हो रही है। इसको आप क्या समझती हैं, हम किस तरह से इसको यकीनी बनाएं और इसको कैसे हम बच्चों को वो दे सकते हैं और कितनी ज़रूरी है?
देखिए, हम सोसाइटी में रहते हैं, हम इंसानों के बीच में रहते हैं, तो हम अपने बच्चों को जो है वो कैद करके नहीं रख सकते, पॉसिबल नहीं है।
हम्म, बिल्कुल,
और अगर आप इस तरह से बिल्कुल बच्चे को, तो वो लोगों से मिलना कैसे सीखेगा? एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जिसको शायद पेरेंट्स कहीं ना कहीं जो है वो इग्नोर कर देते हैं कि आपने बच्चे को समझाना है, डराना नहीं है। सो ये बात, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप बच्चे को ये कहेंगे कि उफ बाहर नहीं जाना, बाहर बहुत ख़तरा है, बाहर को पकड़ के ले जाएगा।
बहुत इंपॉर्टेंट चीज़,
देखिए, उस बच्चे ने उन्हीं लोगों के साथ इंटरेक्ट करना है, तो वो शायद अगर आप अभी से उसको ब्रॉटअप उसका ऐसे कर रहे हैं, लोगों से डरा रहे हैं, तो वो कल को एतबार कैसे करेगा?
और वो वीक हो जाएगा बहुत ना,
वो वीक हो जाएगा, वो लोगों के साथ इंटरेक्ट कैसे करेगा?
नहीं कर पाएगा, बिल्कुल
उसको लगेगा सब लोग बुरे होते हैं। तो बच्चे को ये बताना कि नहीं, हर इंसान बुरा नहीं होता है, लेकिन कुछ बुरे लोग होते हैं या कुछ ऐसे लोग होते हैं जिससे आपको नुकसान पहुंच सकता है, तो उससे आपने खुद को ऐसे महफूज बनाना है।
सही,
जो हमने शुरू में बात की, की थी ना पेरेंट्स, सो पेरेंट्स को वो जो ये जो आज़ादी वाली आप बात कर रहे हैं ना, देखिए पेरेंट्स को अपने बच्चों के साथ जो है वो क्वालिटी टाइम स्पेंड करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
बहुत ज़रूरी बात, बिल्कुल बहुत अच्छी बात की आपने,
हम ये भूल गए हैं कि जिनके लिए जो है वो हम पैसा कमा रहे हैं, वही हम, उन्हीं को ही हम जो है वो इग्नोर कर रहे हैं और उन्हीं को हम वक्त नहीं दे पा रहे।
इग्नोर कर,
तो जो क्वालिटी टाइम होता है ना, मतलब इवन Parenting में तो ये कहा जाता है कि अगर बाप और बेटा जो है वो क्वालिटी टाइम गुजार रहे हैं तो उसमें माँ भी ना आए, वो खुद जाके, मतलब आप जो है वो कोई वीक में एक दफ़ा कहीं बच्चे को, मैं कहती हूँ आप ना किसी महंगी जगह पे जाएं, आप जाके जो है वो एक कुल्फी खिला दें बच्चे को, पार्क में ले जाएं उसको, खुद लेके जाएं, ठीक है, उसके साथ खेलें, घर में खेलें। मोबाइल दे देना ये एक और ख़तरनाक चीज़ है, क्योंकि अब जो है वो ऑनलाइन एक्सप्लॉयटेशन और ऑनलाइन सेक्सुअल अब्यूज़ जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो बढ़ गया है।
खतरनाक चीज़ है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा है,
और बच्चा आपका क्या देख रहा है, क्या सीख रहा है, आ, उस पर आपके पास तो इतना टाइम नहीं है चेक एंड बैलेंस का कि आप नज़र नहीं रख सकते।
आप हर वक्त नज़र नहीं रख पाते ना, बिल्कुल
सो आज़ादी सल्ब करना इसको नहीं कहूँगी, अगर वो पेरेंट्स जो हैं वो खुद बच्चे को जो है वो टाइम दे रहे हैं और उसका एक शेड्यूल इस तरह से बना रहे हैं कि वो ये फील ना करे कि मैं तो कैद हो गया हूँ।
टाइम दें, बिल्कुल। Thank you so much ma'am, thank you.
मैं वैसे पैगाम चाह रहा था कि मैडम इस कैमरे में कोई पैगाम दे दें,
ज़रूर मैम, ज़रूर।
या ऑफ कोर्स मेरी आ, बिल्कुल वालदैन से, उसातिज़ा से, कम्युनिटी से, हुकूमत से सबसे ये गुजारिश है कि हमें अपने बच्चों की हिफाजत के लिए जो है बच्चों को एम्पावर करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
पैगाम दे दें कोई।
अपने बच्चों को सिखाएं कि अच्छा हाथ लगाना, बुरा हाथ लगाना और छुप के हाथ लगाना जो है उनमें क्या फ़र्क होता है। और अगर कोई खुदा न खास्ता आपके पास साथ जो है वो इस तरह का बिहेव करता है, इस तरह का वाक़या पेश आता है, तो अपने वालदैन से ज़रूर शेयर करें। Thank you.
बहुत शुक्रिया मैम आपका। जी नाज़रीन, ये थी हमारे साथ Rashida Qureshi साहिबा, social activist थी, जिन्होंने बताया Good Touch BadTouch के बारे में, कितने टाइप्स के टच होते हैं, बच्चों की परवरिश कैसे करें, किस तरह से बच्चों का ध्यान रखें, क्या क्या चीज़ें बच्चों को बताएं। तो ये था हमारा दूसरा सेगमेंट। अब हमें लेना होगा एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा, stay with us.
Welcome back नाजरीन, आप देख रहे हैं जी programme Good Morning Safe City और वक्त हुआ जाता है हमारे आखिरी सेगमेंट का जिसका नाम है जी दिलचस्प अजीब। और जो डिफरेंट सी इंटरेस्टिंग सी खबर मैं आपके लिए लेके आई हूँ वो खबर शेयर करने से पहले हमेशा की तरह मेरा ज़ुबैर से एक छोटा सा सवाल कि ज़ुबैर अगर आप तैयार हैं तो मुझे बताएं कि दुनिया का सबसे मशहूर कह लें या सबसे फेमस, बल्कि सबसे बड़ा पौधा आप बताएं।
जी तैयार हूँ मैं, तैयार हूँ, पूछें।
फेमस तो बहुत से होंगे, मशहूर बहुत होंगे, दुनिया का सबसे बड़ा पौधा कौन सा है? क्या आपको मालूम है इस मतलब हवाले से? बड़ा ही एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी कहीं ना कहीं आपको आ सकता है किसी टेस्ट में,
हाँ, कहीं ना कहीं तो आ सकता है किसी भी एग्ज़ाम के अंदर, एन टी एस के, सी एस एस के, पी एम एस के या और किसी एग्ज़ाम के अंदर।
किसी भी एबीसी एग्जाम में आ सकता है।
लेकिन लेकिन दुनिया का दुनिया का सबसे बड़ा, वैसे देखा जाए तो दुनिया का सबसे बड़ा जंगल अमेज़न कहलाता है, तो उस हिसाब से उधर ही होना चाहिए, उस जगह पे कहीं पर।
सो बड़ा पौधा आ, नहीं, ज़रूरी नहीं है कि अमेज़न अगर बड़ा जंगल है तो उसी में बड़ा पौधा हो। सो तुक्का, आपका तुक्का गलत है, ज़ुबैर का ज़ुबैर को जो है तुक्का गलत है तो ज़ुबैर को इनाम नहीं मिलेगा।
नहीं, मैंने तो, तो आगे तो तुक्का ना मैडम, तुक्का क्या हो गया है, पढ़ा हुआ नहीं था मैंने। <laughs>
सो, आपको मैं बताती चलूँ कि जी कौन सा है दुनिया का सबसे बड़ा पौधा। ऑस्ट्रेलिया का समुंदर जो है वहाँ पे समंदर के नीचे एक मेडो है जहाँ पे समुद्री घास है जिसको दुनिया का सबसे बड़ा पौधा करार दिया गया है। है।
अच्छा, उसकी क्या वजूहात हैं?
अच्छा, और सबसे इंटरेस्टिंग बात इस हवाले से ये जो मैं पढ़ रही थी, मैंने सोचा कि आपसे शेयर करूं, अपने नाज़रीन से भी शेयर करूं कि एक पौधा है ये समंदर के तह में एक मेडो है ज़ुबैर, और उसमें एक पौधा है और क्लोनिंग के तहत, और ये भी सबसे बड़ी क्लोनिंग है कि वो खुद से ही क्लोनिंग के तहत फैलता जा रहा है। एक ही पौधा है एक ही तरह का, और ये फैलता जा रहा है फैलता जा रहा है, और पिछले साढ़े चार हजार साल से ये फैल रहा है और जी 180 मुरब्बा किलोमीटर पर मुहीत है और एक जानदार पौधा है।
अच्छा।
पौधे तो ऐसे जानदार ही होते हैं और ये इसकी सबसे खासियत खूबसूरती है कि खुद ब खुद ये फैल रहा है, इसको लगाने की ज़रूरत नहीं है, खुद से क्लोनिंग हो रही है और खुद से फैल रहा है। और इस समंदर की तह में ये मेडो है जिसमें ये जी समुद्री घास है और जो ये फैल रही है। तो कहीं अगर आपसे पूछा जाए कि इस दुनिया का सबसे बड़ा पौधा है तो आप बताएंगे कि ऑस्ट्रेलवी समंदर में मौजूद समुद्री घास है जी वो पौधा जिसको अभी दुनिया का सबसे बड़ा पौधा करार दिया गया है। सो जुबैर से पूछते हैं कि क्या <clears throat> ऐसी इंफॉर्मेशन आपसे आप शेयर करेंगे जो इंटरेस्टिंग भी हो।
नहीं, ये जो आपने इन्फॉर्मेशन शेयर की है ये तो वैसे ही आ, बड़ी ही हैरत ज़दा इन्फॉर्मेशन है और मैंने सुन के मैं हैरान हो गया कि साढ़े चार साल से वो पौधा ग्रो कर रहा
और एक ही पौधा पूरे सब्ज़ाज़ार जो पूरा मेडो है उसके ऊपर फैलता जा रहा है और फैल रहा है।
है, उस पर फैलता जा रहा है और मतलब कि फिर अंदाज़ा लगा लें वो कितना बड़ा पौधा होगा।
बिल्कुल
अच्छा, मैं जो खबर लेकर आया हूँ वो खबर बड़ी ही इंटरेस्टिंग सेगमेंट है, तो खबर भी इंटरेस्टिंग ही होगी, ज़ाहिर सी बात है।
बिल्कुल
अच्छा, वैसे मुझे आप इस सवाल का जवाब दें, क्योंकि सवाल तो फिर डालना मेरा भी फ़र्ज़ बनता है ना, और बदला पूरा हो जाता है फ़ौरन।
बिल्कुल, साथ साथ ही हम बदला पूरा कर लेते हैं।
और मुझे पता आपने भी तुक्का लगाना वो गलत ही होगा, और मैं चाहूँगा कि आप गलत तुक्का लगाएं, सही तुक्का ना लगाएं, ठीक है? आ, कि हाँ, मुझे बताएं कि आप आ, इंसान तो इस तरह से अल्फ़ाबेट्स होते हैं, नंबर्स होते हैं, इसकी पहचान तो जानते हैं, इंसान तो जानते हैं।
चलें देखते हैं। हम्म
मुझे बताएं कि ऐसा दुनिया में कोई जानवर आपने सुना हो, देखा हो या समझा हो, या ऐसा इंसेक्ट या उसके साथ ऐसा मैमल आपको आपकी नॉलेज में हो जो कि अल्फ़ाबेट्स, नंबर्स, डिजिट्स की आ, की शनाख्त कर सके, है कोई?
हम्म मे बी बिल्ली, बिल्ली बहुत एक्टिव होती है, मेरे पास भी बिल्ली और मुझे रखने का बहुत शौक है, तो मैं उसको बहुत कोशिश करती थी कि इस तरह से आइडेंटिफाई करा करा सकूँ चीज़ें, काफ़ी हद तक कामयाब भी होती थी।
मे बी आपको इनाम नहीं मिल सकता क्योंकि आप गलत साबित हुई हैं। बिल्ली नहीं है, ठीक है, बिल्ली नहीं है, बिल्ली नहीं है।
बिल्ली भी हो सकती है क्योंकि मेरी बिल्ली है जो ऐसे काम करती है।
आपकी बिल्ली अगर है तो कल आप उसको कैमरे के सामने लेकर आए और दिखाएं कि आपकी बिल्ली ऐसे काम करती कि नहीं करती, फिर हम मानेंगे, फिर हम मानेंगे, यस, हम बिल्ली को लेकर आएंगे।
अब ये सेगमेंट करेंगे हम कि बिल्ली को लेके आए। सो आप हमें बताएंगे आप क्या बताना चाह रहे हैं।
मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कल आपकी बिल्ली आनी चाहिए, उसके बाद मैं बताऊंगा।
ठीक है।
<laughs> तो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि कनाडा से ताल्लुक़ रखने वाली एक जानवरों की डॉक्टर जिन्होंने चंद मुर्गियां पाली हुई हैं और वो मुर्गियों की उन्होंने तरबियत ऐसी की है कि वो हिंसों, हरूफ और रंगों की शनाख्त कर सकती हैं।
अच्छा अच्छा, तो मुर्गी के बारे में ये सोचना बड़ा मुश्किल सा और बड़ा अजीब सी बात लग रही है ना।
बिल्कुल बहुत मुश्किल है, बड़ी अजीब सी बात है। तो ये आ, मैं आपको बता दूं, कनाडा से ताल्लुक़ रखने वाली एक मुर्गी ने, जो उन्होंने जो मुर्गियां पाल रखी हैं उनमें से उन्होंने काफ़ी मुर्गियों की तरबियत की, लेकिन एक मुर्गी इंटेलिजेंट निकली आ, उन सब में से, तो उसने मुख्तलिफ हिंसों, हरूफों और रंगों की शनाख्त करके Guinness World Book of Record में अपना नाम दर्ज करवा लिया।
बस अब आगे जो आप कभी खबर शेयर करेंगे वो मेरी मेरी बिल्ली की शेयर करेंगे, उसको तैयार कर रही हूँ ये ज़्यादा बताया ज़रूर ट्रेन करके लाऊंगी ना, ट्रेन करके लाऊंगी।
आप उसको तैयार करें, उस तैयार करके लाइएगा और हम देखेंगे, नाज़रीन को दिखाएंगे कि मिस ताहिरा की मिस ताहिरा की बिल्ली रंगों को पहचानती है, अल्फ़ाबेट्स और डिजिट्स को पहचानती कि नहीं पहचानती।
नहीं मैं मैं फिर कुछ एडिशन करूंगी ना, अभी तो सिर्फ कलर्स का आपने बताया, डिजिट्स का बताया,
कलर्स का बताया, अल्फ़ाबेट्स का बताया और डिजिट्स का बताया। आप कुछ इसके साथ भी कुछ एडिशन करेंगे?
मैं एडिशन करवा के नया रिकॉर्ड बनवाऊंगी।
ओ ले जी, अब आप बेयर विटनेस है इस चीज़ की, ये लेकर आएगी अपनी बिल्ली।
<laughs> सो अभी मुर्गी ने बड़ा ज़बरदस्त काम किया वैसे।
तो मुर्गी ने बड़ा ज़बरदस्त काम किया है।
बिल्कुल
तो इन्होंने ये पाल के रखी हुई थी, तरबियत की, और उसमें से एक मुर्गी ने उनकी जो तरबियत थी, अपने मालिक की तरबियत थी, उसको फ्रूटफुली दुनिया के सामने, दुनिया के सामने फ्रूटफुली वो तरबियत लेकर आई और Guinness World Book of Record में अपना नाम दर्ज करवा लिया और तरबियत ज़ाया नहीं की।
तरबियत ज़ाया नहीं की। क्या बात है जी, क्या बात है, माशाल्लाह।
तो जनाब अब हमारा हुआ चाहता है गुड बाय, अल्लाह हाफिज़ कहने का टाइम, लेकिन उससे पहले हम आपको बताते चलें कि आप लोगों ने हमें आ, कहाँ पर फॉलो करना है, कहाँ कमेंट करना है। हमारा Twitter अकाउंट है P S C safe safe cities, हमारा फेसबुक अकाउंट है Punjab Safe Cities. इसके साथ साथ हम इंस्टाग्राम, TikTok, यूट्यूब पर भी अवेलेबल हैं। कमेंट करें, बताएं क्या बेहतर से बेहतर चीज़ें देखना चाहते हैं, हम वो तमाम चीज़ें करने की आपके लिए कोशिश करेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे और ताहिरा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफ़िज़।